Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, नीट का application form फिल करने की last date ninth of March 24 है। आप इसका आज शाम पाँच बजे तक फॉर्म फिल कर सकते हैं। अगर जिन कैंडिडेट्स ने नीट 24 की एग्जाम के लिए registration नहीं किया है वो registration कर दें और पेमेंट की जो लास्ट डेट है वो भी नाइन्थ मार्च 24 रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक है। तो किसी कैंडिडेट ने फॉर्म अप्लाई कर दिया है, पेमेंट नहीं किया है तो वो पेमेंट भी कर दें, या फिर किसी ने registration नहीं किया है तो registration कर दें। हम बार-बार आपको इसलिए बता रहे हैं कि कहीं भी किसी भी स्टूडेंट से ये फॉर्म छूट न जाए, क्योंकि अगर एक बार फॉर्म छूट गया नीट का तो उसके बाद में कोई ऑप्शन नहीं बचता है इंडिया या फिर एब्रोड में MBBS BDS admission के लिए। बाकी काफी सारे कोर्सेज भी नीट के थ्रू ही admission होता है उनमें भी, इसलिए नीट का फॉर्म फिल करना आवश्यक है जो medical में admission लेना चाहते हैं। अभी नीट 24 के application form के साथ साथ और आठ प्रकार के फॉर्म हैं जिनकी भी डेट अनाउंस हो चुकी है, ओपनिंग डेट अनाउंस हो चुकी है। मैंने इन सभी का डिटेल्ड वीडियो बना दिया है, फिर भी मैं आपको एक बार फिर से रिमाइंड करवा देता हूं इनकी लास्ट डेट क्या है। केरला के अलावा बाकी सारे फॉर्म्स की डेट अनाउंस हो चुकी है और इनमें ऑल इंडिया के सभी कैंडिडेट admission ले सकते हैं। इनमें सिर्फ यूपी स्टेट के वेटनरी के admission हैं, उनमें स्टेट के कैंडिडेट ही admission ले सकते हैं, लेकिन बाकी जो सात प्रकार के फॉर्म्स हैं उनमें ऑल इंडिया के सभी कैंडिडेट admission ले सकते हैं। तो इसमें सबसे पहले हम बात करें नीट 24 के registration की, तो ये नाइन्थ ऑफ फरवरी 24 से स्टार्ट है और ninth of March 24 last date शाम पांच बजे तक है और रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक आप इसमें पेमेंट कर सकते हैं। तो जिन कैंडिडेट्स ने नीट का फॉर्म अप्लाई नहीं किया है वो शाम पांच बजे तक ये फॉर्म अप्लाई कर दें। इसकी वेबसाइट है H T T P S semicolon double slash NEET dot N T A online dot in. इस पर आप registration कर सकते हैं। registration कैसे करना है इसका मैं स्टेप बाय स्टेप का वीडियो बना चुका हूं। अब हम बात करते हैं सीएमसी वेल्यूर की। तो सीएमसी वेल्यूर की जो लास्ट डेट है ट्वेंटी फर्स्ट मार्च 24 है। इसमें ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ऑल इंडिया की इसमें टू सीट्स हैं, बाकी सारे और इसमें जो माइनॉरिटी कैंडिडेट्स हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं, स्टेट कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं इसमें। आ, इसकी जो वेबसाइट है वो है admissions dot C M C Vellore dot S C dot in, ये वेबसाइट है, इस पर आप registration कर सकते हैं। Last date twenty first March twenty four रखी गई है इसमें। इसके बाद में हम बात करते हैं सीयूईटी admission की। सीयूईटी में जो admission होता है काफी सारे कोर्सेज में इसमें अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज होते हैं, जैसे कि किसी कैंडिडेट को बीएससी करना है, बीए करना है, इसके बाद एग्रीकल्चर में बीएससी करना है। पहले जो आईसीआर का एग्जाम होता था वो सीयूईटी में मर्ज हो चुका है, तो जो कैंडिडेट नीट की एग्जाम दे रहे हैं वो पहले आईसीआर का एग्जाम देते थे, एग्रीकल्चर से बीएससी करते थे, तो इसमें भी वो सीयूईटी का एग्जाम दे सकते हैं। और इसके लिए जो लास्ट डेट है twenty six of March twenty four है, लास्ट डेट है इसकी। इसका भी मैं डिटेल्ड वीडियो बना चुका हूं। फिर भी एक बार इसकी अगर हम डेट देखें तो लास्ट डेट इसकी 26 मार्च 24 है और इसकी जो पेमेंट की लास्ट डेट है वो रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक 26 मार्च 24 को है। इसमें करेक्शन 28 से 29 तक कर सकते हैं इसमें, और 30 अप्रैल के बाद में एग्जाम सिटी का अनाउंसमेंट हो जाएगा और रिजल्ट 30 जून 24 को डिक्लेयर हो जाएगा। इसकी website C U E T U G dot N T A online dot in है, इस पर आप registration कर सकते हैं सी यू ई टी का। अब हम आगे बात करते हैं एम्स बीएससी नर्सिंग का। तो एम्स बीएससी नर्सिंग के भी application form स्टार्ट हो चुके हैं। इसमें 1000 नियर बाई फीमेल कैंडिडेट के लिए बीएससी नर्सिंग की सीटें हैं और इसमें मेल और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए पैरामेडिकल कोर्सेज भी हैं, पोस्ट बेसिक कोर्सेज भी हैं, तो उसका भी मैं डिटेल्ड वीडियो बना चुका हूं, आप इसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट ट्वेल्थ अप्रैल 24 है। इसकी वेबसाइट है वो W W W dot AIIMS exams dot A C dot in है, इस पर आप विजिट करके registration कर सकते हैं। इसमें तीन प्रकार के registration होते हैं, तीन टाइप के registration होते हैं। पहले बेसिक registration करना होता है जिसकी लास्ट डेट फोर्थ अप्रैल 24 है, और उसके बाद कोड जनरेट करके फाइनल registration करना है जिसकी लास्ट डेट ट्वेल्थ अप्रैल 24 है। तो इसका आप registration कर सकते हैं जिन कैंडिडेट्स को एम्स का एग्जाम देना है। एम्स बीएससी नर्सिंग करने के बाद में एम्स से ऐसे काफी सारी वैकेंसियां निकलती हैं, जैसे नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी निकलती है और भी काफी सारी वैकेंसी निकलती है, तो उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं बीएससी नर्सिंग course या फिर बीएससी पैरामेडिकल course करने के बाद में। बात करें केरला स्टेट की, तो केरला स्टेट के लिए भी ऑल इंडिया के कैंडिडेट admission ले सकते हैं यहाँ private कॉलेजेस के लिए, और जो केरला के डोमिसाइल कैंडिडेट हैं उनको भी ये फॉर्म फिल करना होता है। हालांकि इसकी डेट अभी अनाउंस हुई नहीं है, जल्दी इसकी डेट अनाउंस हो जाएगी। जैसे ही केरला स्टेट की डेट अनाउंस होगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। कर्नाटका स्टेट के registration भी अभी नीट के एग्जाम से पहले ही करना है, इसकी लास्ट डेट 15 मार्च 24 है। और कर्नाटका स्टेट में ये क्लियर हो चुका है कि आपको अभी अप्लाई करना होगा, उसके बाद में counseling के टाइम में ये फॉर्म दोबारा ओपन नहीं होंगे। medical के लिए जो mbbs, bds, में admission लेना चाहते हैं, बीएससी नर्सिंग में admission लेना चाहते हैं, उनको भी अभी अप्लाई करना है। केरला स्टेट में all India candidate private colleges के लिए अप्लाई कर सकते हैं। केरला सॉरी कर्नाटका की जो डोमिसाइल कैंडिडेट हैं वो कर्नाटका स्टेट के लिए वहां के स्टेट government कॉलेज के लिए 85% कोटा के लिए registration कर सकते हैं। जिन कैंडिडेट को जो ऑल इंडिया के हैं और private medical college में admission लेना चाहते हैं तो कर्नाटका स्टेट में उनको registration करना होगा। लास्ट डेट 15 मार्च 24 रात ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक है, तब तक आपको registration करना है। fees पेमेंट की 16 मार्च 24 को शाम साढ़े पांच बजे तक है। मैं आपको बता दूं कि जो केरला की private कॉलेजेस की fees है 10 लाख नियर बाई है और कर्नाटका के private कॉलेजेस की जो fees है वो 12 से 13 लाख पर ईयर है। इसमें हॉस्टल वगैरह, मेस वगैरह सब कुछ इंक्लूड है। केरला में भी 10 लाख में हॉस्टल, मेस वगैरह सब कुछ इंक्लूड है। ये पर ईयर की fees है वहां की, साढ़े चार साल तक fees लगती है केरला और कर्नाटक स्टेट में। इसके बाद हम बात करें आईपीयू की, तो आईपीयू में जो कैंडिडेट्स आईपीयू के अंडर admission लेना चाहते हैं, तीन कॉलेजेज हैं इसमें, बाबा साहेब और इसमें जो एनडीएमसी है और एसीएमएस है। एसीएमएस private कॉलेज है जिसमें जो आर्मी के बच्चे हैं वो admission ले सकते हैं एसीएमएस में। बाकी जो जिन्होंने इलेवेंथ ट्वेल्थ दिल्ली से पास कर रखी है वो कैंडिडेट इन दो कॉलेजेज में एनडीएमसी और बाबा साहेब में admission ले सकते हैं। इसके लिए registration की जो लास्ट डेट है वो थर्टी फर्स्ट मार्च 24 रखी गई है। इसकी वेबसाइट ipu.admissions.nic.in है। तो इसमें थर्टी फर्स्ट मार्च 24 तक admission सॉरी registration कर सकते हैं। जो कैंडिडेट आर्मी बैकग्राउंड से हैं, जिनके पेरेंट्स आर्मी में सर्विस कर रहे हैं या रिटायर्ड हो चुके हैं, वो एसीएमएस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जिन्होंने इलेवन ट्वेल्थ दिल्ली से कर रखा है वो बीएसए और एनडीएमसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जो बाकी दिल्ली के कॉलेजेज हैं जैसे कि एमएमसी है, वीएमएमसी है, यूएमसी है, तो इसके लिए counseling के टाइम में registration करना है एमसीसी की वेबसाइट पर जब नीट का रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद में करना है। अभी फिलहाल दो कॉलेजेस के लिए registration हो रहा है, एनडीएमसी और बीएसए के लिए। अभी बात करें सिक्किम मणिपाल यूनिवर्सिटी की, तो registration स्टार्टेड है, इसकी कोई लास्ट डेट नहीं है। इसकी लास्ट डेट रिजल्ट के बाद अनाउंस की जाती है, तब तक ये फॉर्म ओपन ही रहते हैं। सिक्किम मणिपाल private कॉलेजेस है, private कॉलेज है, इसकी जो fees है वो 20 लाख पर ईयर पड़ती है सब कुछ मिला करके, और इसमें ऑल इंडिया के कोई भी कैंडिडेट admission ले सकता है। इसका भी मैं डिटेल्ड वीडियो बना चुका हूं। अब बात करते हैं हम सिक्किम मणिपाल के बाद में बात करेंगे। सिक्किम मणिपाल की मैंने fees आपको बता दी है। इसके बाद में उत्तर प्रदेश स्टेट के वेटनरी एग्जाम, उत्तर प्रदेश स्टेट के जो वेटनरी के हैं वो फोर कॉलेजेज हैं, उसमें एक कॉलेज के लिए जो D U V A S U है पंडित दीनदयाल, तो उसके लिए अलग से एग्जाम लगता है, उसका प्रोस्पेक्ट जारी हो चुका है। उसमें जो admission लेना है वेटनरी में, यानी कि BVSc and AH course में admission लेना है तो आपको यूजी डबल ई ट्वेंटी फोर का एग्जाम देना होगा और इसकी जो registration की लास्ट डेट है वो ट्वेंटी अप्रैल ट्वेंटी फोर है। इसकी जो वेबसाइट है वो वेबसाइट है www.duvasu.com। तो इस पर आप registration कर सकते हैं। इसमें जो registration होगा वो स्टेट कैंडिडेट के लिए होगा, यानी कि जो यूपी स्टेट के डोमिसाइल्ड कैंडिडेट हैं वो 85% seat के लिए इसमें registration कर सकते हैं। इसकी जो seat है वो seat सीटें 15% वीसीआई द्वारा counseling करवाई जाती है, 15% में उसमें ऑल इंडिया के कोई भी कैंडिडेट admission ले सकते हैं। ये रिजल्ट के बाद counseling होगी, लेकिन जो 85% कोटा रहता है स्टेट का, उसके लिए एग्जाम होता है ये, और एग्जाम के थ्रू ही admission लिया जाता है इस वेटनरी कॉलेज में। तो इसकी लास्ट डेट 20 अप्रैल 24 है और जो इसका एग्जाम होगा U G double E two zero two four का, वो 26 मई 24 को है। तो जो यूपी स्टेट के कैंडिडेट हैं, जिनके पास यूपी की डोमिसाइल है, वो कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, उनको एग्जाम देना होगा। ये अदर स्टेट कैंडिडेट हैं वो इस कॉलेज में admission लेना चाहते हैं तो वो वीसीआई के थ्रू admission ले सकते हैं। इसका counseling के बाद, यानी कि जब नीट का रिजल्ट आ जाएगा और counseling स्टार्ट हो जाएगी वीएसआई की, तब वहां registration करके वीसीआई की वेबसाइट पर registration करके वहां अप्लाई करना होगा और वहां से ऑल इंडिया कैंडिडेट admission ले सकते हैं। ये सिर्फ अभी state quota के लिए ही है। तो ये जानकारी थी सभी फॉर्म्स के बारे में, मैंने आपको फिर से रिमाइंड करवा दिया है। इनका मैं सभी का सेपरेट वीडियो भी बना चुका हूं। इसमें सबके registration स्टार्ट हो चुके हैं, इनके अलावा किसी के registration करने की जरूरत नहीं है नीट से पहले, बाकी counseling के टाइम में registration करना है। तो ये स्टेट में सिर्फ एक केरला स्टेट है जिसके registration अभी स्टार्ट नहीं हुए हैं, इसके जल्द ही स्टार्ट हो जाएंगे। बाकी सारे जो मैंने आपको ये फॉर्म बताए उनके registration स्टार्ट हो चुके हैं और लास्ट डेट भी मैंने आपको बता दी है। तो जो कैंडिडेट इसके लिए इंटरेस्टेड हैं वो इसमें फॉर्म फिल कर सकते हैं। दोबारा से बता देता हूं, नीट के फॉर्म की लास्ट डेट आज शाम पांच बजे तक है और पेमेंट की रात ग्यारह बज के पचास मिनट तक है। जिन कैंडिडेट्स ने इसके लिए अप्लाई नहीं किया है और वो एग्जाम देना चाहते हैं नीट की, तो वो आज शाम पांच बजे से पहले इसके लिए अप्लाई कर दें। इसके बाद में करेक्शन विंडो स्टार्ट हो जाएगी। तो ये जानकारी थी एप्लीकेशन फॉर्म्स के बारे में, जो ऑल इंडिया में application form है नीट के अलावा फिल करने होते हैं medical स्टूडेंट को, उसके बारे में मैंने आपको पूरी इंफॉर्मेशन दे दी है। और बाकी जानकारी के साथ में आपसे फिर से मुलाकात होगी, तब तक मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।